जो अपना योगदान है जो सरकार के लिए वो देना ज़रूरी है तो शादी होने के तुरंट बाद उनको बोला मैंने पास में था तो मैंने बोला पहले वोट देकर बाद में चबते हैं पहले मतनान फिर उसके बाद ही कोई काम और इसी कहवत को चरितराथ करते हुए एक नव निवाहित जोड़ा पहले वोट डालने आया और उसके बाद ही आप कोई काम करने जाएगा आपको बताते हैं कि आज राजस्तान की बारा सीटों पर लोगसोब चुनाओं को लेकर वोटिंग चल रही है और हम नागोर में मौजूद है नागोर में कल शादी करने के बाद पहला काम आज जो इन्हों ने किया वह यह कि वोट डालने आया और यह कहीं नहीं दर शाहता अज आपने बोला इंगोको डने के लिए जिन को बोला में चाथ अपना योग्दान जो कि जो सरकार के लिए उतना ज़ड़िया तो शादी होने के तुरंथ बाद इंको बोला में तुरेंड़ा में products में था तो मैंने भूल dá पहले वोरट कर बाद में चुकते हैं शादी आपकी कल हो गई उसके गरात में हुई उसके बाद पहला कम आपने वोट का निशान दिखा दिखा दी जाए तो आप देख सकते हैं कैसे जो जो नई नमीली दुलहन कंछा फ्राठाउन है उन्होंने पहले वोट डाला है और उसके बाद ही कोई और गर कांद के । अब कितना कैसे महसूस होता है जब यह सब चीजे इस परव आता है कि को लोगतंतर का पर माना जाता है आप लोगों को ने कप प्लाणिंग की थी कि पहले वोट डालेंग उसके बाद ही आगे जाएंगे कि मिन लैंनिंग तो सुच रखा था पहले से सोच रखा था कि यह ऌर पहले तो धान होता है इसके बाद में और कोई काम हो तो अच्छा है ना अच्छा लग रहा है आप कुछ कहना चाहेंगे तो आप देख सकते हैं आज आप परिवार वाले आप आप लोगों को कब कभी आहसास हो कि कल वोटिंगे आज शादी है कैसे मैंनेज किया पूरा आप में ओ इजी था ना रात में शादी होगे सुबह निकलते बाद पहले मत् और इस लोग वोट दाले आएंगे तो यह परिवार वाले और आपने देखा कि कैसे शादी होने के तुरण बाद जो है इस जोड़न ने यह तैग कि पहले वह अपना अधिकार जो मत्तिदान का है उसको मत्तदान करेंगे उसके बाद ही जो है कोई और काम शादी के बाद जो घरगरिशती के काम होते हैं उस काम में लगेंगे केमरेमेन कुछ बेरिक साथ में प्यूश मिश्वा नागौर राजिस्थान आज तक